लक्षावदी कोरोना बॉरियर्स, चाहे दॉक्टर हो, नर्सीज हो, सभाई कर्मी हो, एंबिलन्स चलाने वाले लोग हो, किस-किस के नाम गिनाऊंगा। प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के कुशल नेत्रित्व में, भारत सरकार द्वारा किये गए निरंतर प्रयासों के द्वारा, आज भारत कोरोना के खिलाफ लडाई को निर्नायक रूप देने की दिशा में कदम बढ़ा चुका है। देश की बुन्यादी जरूरतों को ध्यान में रखकर, भारत सरकार ने हर कदम पर देश के नागरिकों की हर संभब मदद की सफल कोशिश की है। इस लडाई ने हमारे कोरोना योध्धाओं के समर्पन को कभी भुलाया नहीं जा सकता। आईए मिलें ऐसे ही कुछ योध्धाओं से, जिन्होंने कोरोना से निपटने के लिए मोधी सरकार के कारियों को और गती देने के लिए अपने स्तर पर की पहट। हलो, समिता बेन, यो कोछू तमर्पनी थी कोई वैक्सिन मा आउतू न थी, यो कुछ गप्राने के जरूरत नहीं है, हमने वैक्सिन रखाए, हमको कोई तकलिप नहीं हुई है, कल सुम्भे में मिलते हैं टोकन के लिए साड़ा आट बजे, ठीक है? हाँ हमारे यहाँ निवटका जैसा काम तो खतम हो गया है, वैक्सिन का, लेकिन वहले हमको बहुत तकलिफ हो रही थी, जब नया नया वैक्सिन आया था तब पबलिक नाज कोई रही थी, कि अमार न थी मुकावानी, तो ते वक्षत है और जे विरी ते मेडिया मान बदा मां अपफावन बदु आओ तो वाटसेप पर, हमें लोगों बदारे एक करी करी नेमने बुलावां माटे प्रयादना करिये चाने करजन जैसे दुर्गम क्षेत्रों तक तीका करण की जानकारी पहुचाने के लिए, सरकार के प्रयासों में हेतल जैसे कई स्वास्थिकर्मियों ने साथ दिया और इसे संभव किया कच्रे की गाड़ी सब सुबे में जाती है तो उनके साथ लिख के देते थे कि आज यहां पर सेंटर है वहीं पर वेक्षिन के लिए जाने का है और वेक्षिन रखाने से क्या फाइदा होते हैं सब वो माईक वाले बूलते थे अने जिये पबलीक त्यारे नती मानती ये पनवे बधानू जोईने आववा लागी छे के ना वेक्षिन मुकावाथी घनू सारू छे हम गहुछ जाके भी वैक्षिन किया है जो लोग नहीं मानते थे लोग वैक्षिन के अन्थ अन्टर तक आने सकते थे वह लोग को घरपे जाके भी हम वैक्षिन कर अब कर दये जिसा गशंओ महामारी की संकट घड़ी में हेतल जैसे स्वास्थे कर्मियों ने सरकार के कारियों में सहयोग करके कर्तविन निष्ठा का प्रमान दिया है भारत उनका रिनी है आपकी सेवा, आपका स्रम, सरवे भवन्तु सुगे नहा के हमारे संकल्ब को अवश्य सिद्ध करेगा हमारा देश कुरोना से भी जीतेगा और विकास के नए आयाम भी हासिल करेगा प्रमान देश करेगा